नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube चैनल बोलेन पियर मारकेट में दोस्तों IRCTC के सेर धारकों के लिए बहुत बड़ा जटका यहाँ पर लग चुका है और अभी भी लगना बाकी है अभी खत्रा टला नहीं है इस टॉक में लगातार ग्रावाट वो भी ग्रावाट इसकदर जितना आपने प्रॉफिट सोचा भी नहीं था उससे ज्यादा इस टॉक में तेजी से ग्रावाट देखने को मिल रही है और यहाँ पर जो सबसे ज्यादा लॉस हो रहा है वो खासकर मार्केट में आई हुए नए इन्वेस्टर को और रीटेल इन्वेस्टर को ही लॉस होता हुआ दिखाई दे रहा है अब इसके पीछे रीजन क्या है यह बात आपको बहुत आसान भासा में समझ में आ जाएगी और किसको क्या करना है यह भी चीज आपको किलियर हो जाएगी तो वीडियो में दोस्तों बढ़े रहीएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो चैन हमाद स्टॉक ने रुकने का नाम ने लिया और रीटेल इंवेस्टर इससे जादा से जादा अट्रैक्ट होना शुरू हुआ यहां से 3000 रुपए के लेवल के उपर से और बहुत तेजी से खास कर जातर अगर हम बात करें रीटेल इंवेस्टर हमेशा उस स्टॉक की तरह ब दिखी तो मैंने आपको जो टार्गेट दिया था इसका सरिफ 6000 रुपी का टार्गेट दिया था और इससे उपर आपको कोई भी टार्गेट नहीं दिया गया 6000 के लेवल पे अगर आप प्रॉफिट बुकिंग कर ली तो बैतर है उसके उपर आपको और बताई थी कि यहां से अगर आप देखेंगे तो आपके रिटन थे 30% के यह रिटन आपके सारे के सारे धुल चुके हैं और इस टॉक अब उल्टा 5% माइनस में आ चुका है 6% पिछले 5 दिनों के रिकॉर्ड में तो इन 5 दिनों में जिन्हों ने भी इस टॉक में खरीदारी की वो सभी क सभी लॉस में पहुँच गए और इस स्टॉक के गिराबट के पीछे कोई भी रीजन नहीं यह बात आपको पहले भी बताई जा चुकी है कि fundamentally यह प्राइस justify नहीं करता है लेकिन technically इस टॉक में जो भी आपको चीजे देखने को मिली उस बेसिस में आपको लगातार इसमें hit पे hit target और नए record बनते हुई नजर आ गए थे लेकिन अभी यहाँ पर सबस्यादा परसान कौन है जिन्होंने हाल फिलाल में इसमें investment किया और खासका सिर्फ और सिर्फ लालच की बज़े से without company में future का plan लिए तो वो लोग सबस्यादा परसान है अब देखी यहाँ पर क्या कर लेकिन सबसे बहतरी मौका यही है इसमें किया अपना laws book करने के अलाबा सांती के साथ बैठें without कुछ किये और उसके बाद आप इसमें जब यह stock को थोड़ा सा consolidate करेगा तब आपको अपना average कर लेना है और stock आपके लिए future में बापस ऐसे ही तेजी दिखाएगा लिकिन अभ इंवेस्टर को जब माल चेपना सुरू कर देते हैं उसके बाद अपना निकलना सुरू कर देते हैं और यही चीज बहुत सारे stocks में देखने को मिलेगी अब आपको पता है recently इसने अपना 1 trillion 1 trillion dollar का market cap मतलब 1,00,000,000 करोड का market cap क्रोस किया था बहीं अब कितना रह गया सिर्फ 73,000 करोड रुपीज अब यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि इसमें अभी भी ग्राबट जा रही है वीडियो रिकॉर्ड करते करती ही ग्राबट 15-16% से बढ़ करके 17% हो गई है अभी stock में कोई भी recovery के mode दिखाई नहीं दे रहे हैं आप देख सकते हैं पूरे दिन stock अभी तक उपर के तरफ जाने की कोसिस नहीं कर पाया है लिकिन ऐसा यह comeback करेगा नहीं करेगा अगर हम आज के दिन इसके delivery देखें यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों IR CTC का हमने चार्ट यहाँ open कर लिए और आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि stock में अब जो sailing pressure है वो कितनी ते ही देगा कि अगर security by delivery देखें तो सिर्फ वो सिर्फ अब 22% की delivery रहे गई है मतलब कि यहाँ पर आप समझ सकते हैं एक करोर 27 लाग का volume trade हुआ है और जिसमें से जादतर intraday में इसमें काम हो रहा है मतलब लोग यहाँ पर short sailing करके पैसा बना रहे हैं यह चीज़ आपको साफ दिखाई दे रही है इतना volume trade हुआ है उसके बापचू सरिफ और 22% ही delivery में उठाया गया है माल तो समझ सकते हैं कि stock में किस तरह से अब गिराबट हो रही है अब एक बात और बता दूं दोस्तों यह stock market है यहाँ बच्चों का game नहीं होता है कि आप आए और आपको सरिफ पै सरिफ 10 लोग कमा के घर लेके जाएंगे यही strategy यहाँ पर काम करती है अब आप किस में से है 90 में से या 10 में से आपके उपर depend करता है क्यूंकि आपका decision आपका फैसला उक सही price range पे stock में entry लेना और किस plan से अगर आप future के plan से इसमें entry लिए हैं तो आपको फिर अभी अपना decision change change नहीं करना चाहिए और अगर आपने short term में इसमें entry ली थी short term के लिए ली थी तो आपके लिए जायर सी बात है levels पे काम करना चाहिए था और levels पे अपना profit book करना चाहिए था जैसे कि अगर मैं अपनी ही बात करूं personally तोर पे तो मैं अभी इसमें कोई decision नहीं ले रहा हूं न कि कोई भी माल बेचने का plan क्योंकि future का plan ले करके चलना ही सबसे वैतर होता है जब तक आपका खुद का plan नहीं अगर intraday करना है तो intraday अलग से कीजिए intraday भी इस stock में काफी मोटा पैसा बना के दिया है इस stock में intraday के अंदर अगर आप देखेंगे पिछले एक महीने का record तो बहुत मालक मनाया है इस stock से अगर यहां पर बात करें तो stock में split होने वाली है और अभी तक जहां सबका अनुमान था 1200 से 1400 के level पे entry होने वाली है और आपको पता होगा मैंने आपके लिए बहुत time पहले क्या बताया था stock में कि split होने के बाद इस stock 800 से 1000 रपे के बीच आप अब यह बापस बही पर पहुंच रहा है अब ऐसा नहीं है कि मैं बहुत बड़ा आपके लिए कोई ऐसी ची बता रहा हो कि जैसे भविस्वाड़ी लेकिन जो levels आपको बतायते हैं वो सारे के सारे levels fit रहे इस stock में अब आप देखेंगे इसका 52 भी खाई तो यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान देनी होगी लिकिन फिलाल IRCTC के अंदर इतनी power और इतना potential है कि यह stock future में आपको बापस बहुत बड़े और multi-vega return देने की चंता रखता है इसलिए गलट decision नहीं लेना बाकिया आपकी अपनी मर्ची है आप किस तरह का decision लेन है वो आपका अपना फैसला है कि जो पैसा आपका है तो मर्जी भी आपकी होगी फिलाल IRCTC में कोई भी news नहीं है ऐसी जिस बिज़े से stock में गिरावाट हो नहीं पहले कोई ऐसी news की जिस बिज़े से stock में बहुत बड़ी तेजी हो तो इस सारी चीज़ें टेक्निकली तोर पर चल रहें थी बुस्तारी की चीज़ें अब आपको यहां पर फॉल होता हुवी दिखाई दे रहा है तो वो भी टेक्निकली तोर पे ही हो रहा है तो फिलाल अभी buy on dips की सला थोड़ी सी नहीं है लिकिन अगर आप थोड़ा बेट करते हैं इस stock को consultant होने के बाद अपना average क कर सकते हैं अगर आप को वीडियो पसंद आई हो चीजे समझ में आई हो तो लाइक जरू किजीगा और कमेंट बॉक्स में आप इसके बारे में बताईएगा जरूर